गाइस, जैसा आपने वीडियो में देखा, कार का डोर बंद करने से लाइट भी, रूफ लाइट भी बंद हो जाता है और डोर ओपन करने से रूफ लाइट भी ऑन हो जाता है। तो आज हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करेंगे रूफ लाइट का सर्किट के बारे में, क्या सर्किट रहता है उसका, ताकि आपको डोर ओपन करने से रूफ लाइट भी चालू हो जाता है और डोर बंद करने से रूफ लाइट भी बंद हो जाते हैं। तो लास्ट वीडियो में हम लोग डिस्कस किए थे engine starting circuit के बारे में। अगर उसके बारे में आपको कुछ भी डाउट है जरूर जाके वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया है, आप जाके चेक कीजिए। और आपको ये भी बता दे, electrical circuit रीड करने का पहले उसको हर कंपोनेंट का जो सिंबल होता है उसके बारे में जानकारी आपको बहुत जरूरी है। अगर आपको सिंबल के बारे में जानकारी नहीं है, चैनल पे ऑलरेडी वीडियो बना हुआ है, आप जाके वो सिंबल के बारे में जरूर पता कर ले, ताकि आपको electrical circuit रीड करने में और आसानी होगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो ये जो roof light automatic on off हो रहा है, इसका सर्किट जो है बिल्कुल सिंपल सर्किट है, इसमें ज्यादा कुछ मेहनत का काम ही नहीं है। इस सर्किट में जस्ट आप दिखाई दे रहे हैं यहाँ पे एक बैटरी सोर्स ऑफ पावर जो है ट्वेल्व वोल्ट के बैटरी है। बैटरी के बाद एक आता है रूफ में आपको स्विच रहता है, two way switch. First switch आप ऑन करेंगे तो रूफ लाइट ऑटोमेटिक जैसा डोर ओपन करते हैं और क्लोज करते हैं उसी हिसाब से लाइट काम करते हैं। और then second point जो है रूफ लाइट स्विच का, सेकंड पॉइंट में आपको डायरेक्ट रूफ लाइट हमेशा ऑन रहता है। तो ये हो गया two way roof switch. Then इसके बाद सर्किट में आता है एक फ्यूज है, और ये जो दोनों डोर है, दोनों फ्रंट डोर के पास यानी लेफ्ट साइड और राइट साइड डोर के पास दो काला कलर ब्लैक कलर की आपको स्विच दिखेगा, just on off switch, normal open और नॉर्मल क्लोज के लिए। Then वहां से एक बल्ब है जो रूफ लाइट है। तो ये रूफ लाइट ऑन ऑफ करने के लिए क्या सिस्टम है, एक देख रहा है बैटरी से रूफ लाइट तक जो कनेक्शन है, रूफ लाइट का जो नेगेटिव पॉइंट है उसमें हमेशा डायरेक्ट बैटरी से वोल्ट रहता है नेगेटिव वोल्ट। तो हम क्या करेंगे, पॉजिटिव वोल्ट को कंट्रोल करते हैं थ्रू स्विच। जब पॉजिटिव वोल्ट को कंट्रोल करेंगे तब जाके आपको लाइट ऑन ऑफ होगा। इसका लाइट में आपको नेगेटिव हमेशा कॉमन है। तो बैटरी से डायरेक्ट ट्वेल्व वोल्ट जो है ये रूफ लाइट टू वे जो स्विच है उसमें है, ये है फर्स्ट स्विच, then ये सेकेंड स्विच। तो गाड़ी में क्या होता है, रूफ लाइट स्विच में आप पहला जब बटन दबाएंगे, यानी अगर हम लोग थोड़ा सा इसमें स्लाइड किया तो ये जो पॉइंट है फर्स्ट पॉइंट फर्स्ट पॉइंट के साथ टच होता है, उस समय सेकंड पॉइंट सेकंड पॉइंट के साथ टच नहीं होते हैं। जैसा फर्स्ट दोनों पॉइंट टच हो गए, यहाँ पे टच होने के बाद आपको सप्लाई होगा पॉजिटिव वोल्ट, इसमें सप्लाई होगा इस लाइन में, इस लाइन में सप्लाई होके एक जाएगा L S side door switch में जाएगा, then same line से पॉजिटिव वोल्ट जाएगा आपको R S side R right hand side door switch में। तो ये जो डोर स्विच होता है ये हमेशा नॉर्मली क्लोज होता है, यानी एन सी होता है।
जैसा आप डोर खोल के रखेंगे, डोर खोलने के बाद ऑटोमेटिक आप देखेंगे लाइट जल रहा होगा। तो जैसा डोर बंद करते, बंद करने के बाद क्या हो जाता है, नॉर्मली ओपन हो जाता है, एन ओ हो जाता है। तो ये जो डोर के पास दोनों स्विच है ये नॉर्मली क्लोज है। तो जैसा यहाँ पे भी वोल्टेज है, इस पॉइंट में भी वोल्टेज है और इस पॉइंट में भी वोल्टेज है। तो अगर हमारा एल एच साइड का डोर बंद है, यानी डोर बंद होने के कारण क्या बताया मैंने, नॉर्मली ओपन हो जाता है, यानी स्विच दोनों आपस में जुड़ता नहीं, तो इसमें फिर वोल्टेज पास नहीं होगा। और आर एच साइड का डोर अगर बंद रहेगा तो बंद रहने के कारण क्या होगा, नॉर्मली ओपन हो जाएगा स्विच, तो वोल्टेज सप्लाई नहीं करेगा, तो हमारा बल्ब जलेगा नहीं। अगर बाएं साइड का डोर ओपन है, डोर ओपन होने के बाद क्या होता है, स्विच नॉर्मली क्लोज कंडीशन में आ जाता है। तो क्या होगा, दोनों अंदर जो पॉइंट है स्विच के अंदर दोनों पॉइंट अटैच हो जाता है, स्विच ऑन हो जाता है। ऑन होने के बाद यहाँ पे पॉजिटिव वोल्ट सप्लाई होके आपको अप टू बल्ब तक आ जाते हैं, तो हमारा बल्ब जल जाता है जब आप डोर ओपन करते हैं। जैसा आपने लेफ्ट साइड का डोर फिर क्लोज कर दिया यानी बंद कर दिया, फिर आपको स्विच जो है वो आपस में मैच नहीं करेगा, वो डिटैच हो जाएगा, होके नॉर्मली ओपन हो जाएगा। ओपन होने के कारण फिर आपको वोल्टेज जो सप्लाई हो रहा था वो बंद हो जाएगा। सिमिलरली इसका बारे में सेम है, अगर दोनों डोर ओपन रहेगा तो दोनों स्विच नॉर्मली क्लोज हो जाएगा। क्लोज होने के कारण यहाँ पे भी वोल्टेज सप्लाई होगा, यहाँ से भी सप्लाई होगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। कोई भी एक स्विच से अगर सप्लाई होगा तो आपको बल्ब जल जाएगा। ऐसा नहीं जो दोनों डोर ओपन रहना चाहिए या दोनों डोर बंद रहना चाहिए, ऐसा बिल्कुल नहीं है। कोई भी एक डोर अगर बंद रहेगा तो एक डोर खुला रहेगा तो आपको बल्ब जलेगा, क्योंकि ये बंद रहेगा तो एक खुला रहेगा तो इसमें से वोल्टेज पास होगा, अगर ये बंद रहेगा तो एक खुली रहेगा तो इसमें से वोल्टेज सप्लाई होगा। अगर दोनों डोर बंद है तो आपको लाइट पूरा बंद हो जाएगा, अगर कोई भी एक डोर ओपन रहेगा तो लाइट जलते रहेगा। ये हो गया ऑटोमेटिक सिस्टम, यानी डोर ओपन होने के बाद कैसे चालू होते हैं। Then एक स्विच जब सेकंड पॉइंट में मूव करते हैं, स्विच को और आगे तरफ अगर पुश करते हैं तो सेकंड पॉइंट में मूव करते हैं। सेकंड पॉइंट में मूव करने के बाद क्या होता है, ये तो फर्स्ट पॉइंट तो कनेक्ट रहता ही है, बट सेकंड पॉइंट भी ये भी कनेक्ट हो जाता है, दो नंबर पॉइंट। तो इस सर्किट में मैंने देखा है नहीं, सेकंड पॉइंट से डायरेक्ट वायर कनेक्शन रहेगा, ये direct wire connection up to bulb का जो पॉजिटिव है यहाँ तक रहेगा, यहाँ तक डायरेक्ट पॉजिटिव पॉइंट। तो हमने अगर स्विच को दो बार मूव किया, यानी फर्स्ट पॉइंट सेकंड पॉइंट में मूव किया, तो सेकंड पॉइंट में क्या देखिए, बैटरी से डायरेक्ट वोल्टेज सेकंड पॉइंट तक है, सेकंड पॉइंट में कनेक्ट होने के बाद ये डायरेक्ट वोल्टेज आपको आ जाता है अप टू बल्ब तक। ऑलरेडी यहाँ पे नेगेटिव है, यहाँ पे पॉजिटिव है, तो बल्ब जलने लगा। जो मैनुअल है, हम लोग हमेशा अगर सेकंड पॉइंट में आप मूव करते रहेंगे स्विच को तो वो बल्ब हमेशा जलेगा। बट अगर आपने फिर फर्स्ट पॉइंट में मूव कर दिया तो ऑटोमेटिक सिस्टम जैसा है, थ्रू आपका डोर जो स्विच है स्विच होके भी बल्ब जलेगा। तो ये था बिल्कुल एकदम नॉर्मल सर्किट है। I hope ये सर्किट आपको बस पूरा क्लियर हो गया। सिर्फ सिंपल ये डोर सर्किट आपको दिखाई दे रहा है, बट ये डोर सर्किट नहीं है। इसको लेके या इसका कॉन्सेप्ट लेके आप दूसरा बहुत कुछ सर्किट आप बना सकते हैं जो कि ऐसा स्विच में ऑपरेट हो जाए। तो I hope ये वीडियो आपको अच्छा लगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो जरूर वीडियो को लाइक शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा देना ताकि ऐसा इंफॉर्मेटिव वीडियो आप तक जरूर पहुंचे। Thank you for watching the video.